बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my kitchen. मैं हूं Chef Hafsa और आज मैं आप लोगों के लिए एकदम इंस्टेंट और मज़ेदार सी रेसिपी लेके आई हूँ। आज हम क्रंची गर्मा गर्म जलेबी बनाएंगे। इसको बनाना इतना आसान है ना कि कोई भी इसको बना सकता है और बनती एकदम परफेक्ट और मज़ेदार है। तो रेसिपी का कोई भी पार्ट मिस मत कीजिएगा। आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें बनाना है शुगर सिरप। उसके लिए एक बर्तन में ऐड करेंगे दो कप चीनी, साथ ही इसमें ऐड करेंगे एक कप पानी। थोड़ा सा इसमें येलो फूड कलर ऐड करना है और अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। हमें ना चीनी को बस मेल्ट होने देना है। जैसी चीनी मेल्ट हो जाएगी और इसमें अच्छे से इस तरह बॉयल आ जाएगा तो शुगर सिरप रेडी हो जाएगा। इसमें हम ऐड करेंगे एक ड्रॉप केवड़ा एसेंस का। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसको किसी छोटे से बर्तन में निकाल लेंगे ताकि जलेबी जो है वो आराम से उसमें डिप हो सके। इसको हम कवर करके एक तरफ रखेंगे और अब क्विकली जो है जलेबी का बैटर बनाएंगे। तो उसके लिए एक बोल में ऐड करेंगे एक कप मैदा, वन tbsp ghee और साथ ही एक साशे eno. Eno जो है वो हमारी जलेबी में फर्मेंटेशन का काम करेगा, क्विक फर्मेंटेशन। एक साशे ऐड कर लेंगे और अब इसको हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेना है। जलेबी का जो बैटर है वो हाथ से बहुत ही बेस्ट बनता है, लेकिन अगर आप चाहें तो आप विस्क भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और हमें यहाँ पे एक थिक सा बैटर बना के तैयार कर लेना है। तो इस तरह अच्छे से इसको मिक्स करते जाएं। बैटर जो है वो थिक होना चाहिए लेकिन फ्लोई होना चाहिए और हाथों से अच्छे से इसको मिक्स करते हुए इस तरह से घुमाएं ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना बने। तो इस तरीके से देखिए मैंने बैटर बना के तैयार कर लिया। इस तरीके का जलेबी का बैटर होना चाहिए। ये थिक है लेकिन फ्लोई है, यानी कि ड्रिप आसानी से हो जाएगा। अब सिंपल हमें इसको निकालना है एक पाइपिंग बैग में। यहाँ पे कोई स्क्वीज बॉटल होती है ना, उसमें भी निकाल सकते हैं, या तो फिर जो दूध की थैली आती है ना, उसमें भी निकाल सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अब हम घी को एक पैन में अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे और जलेबी को सिंपल इस तरीके से गोल गोल सा पाइप कर लेंगे, रैंडमली इस तरह।
घी जो है ना यहाँ पे अच्छे से गर्म होना चाहिए और अच्छे से हमें जलेबी को यहाँ पे क्रिस्पी होने तक पका लेना है। तो यहाँ पे जलेबी जो है बहुत ही अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब हम इसको डिप करेंगे चाशनी में। चाशनी जो है वो गर्म है। गर्म गर्म चाशनी में हमें गर्मा गर्म फ्राई की हुई जलेबी जो है वो डिप करनी है और इसको तकरीबन पाँच से छः सेकंड रखना है। इसके अंदर पूरा शुगर सिरप बहुत ही अच्छे से चला जाएगा और ये बहुत ही जूसी और क्रिस्पी जलेबी बनेगी। इसी तरीके से ना हमें तमाम बना के तैयार कर लेनी है। तो जी तैयार है हमारी क्रिस्पी और डिलीशियस सी जूसी गर्मा गर्म जलेबी, बहुत ही औसम बन के रेडी हुई है। इसका फ्लेवर इतना यम्मी है ना कि आपको यकीन ही नहीं आएगा कि आपने इसको घर पे बना के तैयार किया है। रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।